जिन लोगों के पास सरकारी ज़मीन नहीं है या जिन लोगों को सरकारी ज़मीन दी जानी है, उस हवाले से एक और इम्पॉर्टेंट मीटिंग हुई है जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया की और हमारे ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है कि आने वाले दिनों के अंदर इस पर पेशरफ्त मज़ीद तेज़ होगी। पाँच मरला ज़मीन जिनको दी जानी है P M A G A Y G प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और आवास प्लस के तहत दो तीन चीज़ें जो है आइडेंटिफाई की गई हैं। एक तो चीफ सेक्रेटरी की तरफ से मीटिंग की गई है रेवेन्यू डिपार्टमेंट यानी जो महकमा माल है उसको, और आरडीडी जो है रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में जिस पर एक बड़ी जिम्मेदारी रहती है तामीरात की, उसको कहा गया है कि फौरी तौर पर एलिजिबल जो बेनिफिशरीज़ हैं यानी जो मुस्तफ़ीदीन हैं, जिन लोगों को डायरेक्टली फ़ायदा पहुंचाना है, जो अहलियत रखते हैं, जो डिज़र्व करते हैं, कैटेगरी में आते हैं, जिन लोगों को ज़मीन दी जानी है, उन लोगों को फौरी तौर पर आप एलिजिबल लिस्ट जो है वो तैयार करें। एक बात। दूसरा कहा गया है कि पाँच मरला ज़मीन जो गरीब और landless लोगों को देनी है वो भी फौरी तौर पर लिस्ट तैयार करके इंतज़ामिया के सामने रखें। और जो सरकार के, आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर के अंदर एक बुलडोज़र कार्रवाई हुई थी, उस बुलडोज़र कार्रवाई में बहुत सारे लोगों से ज़मीन वापस ली गई थी जो सरकारी ज़मीन थी। तो कहा गया जो रिट्रीव की गई लैंड, लैंड है, जो बाजियाब की गई ज़मीन है, जिस ज़मीन को खाली कराया गया है, जो नामुनासिब तरीके से इस्तेमाल की जा रही थी या गैर कानूनी कब्ज़ा था, तो काबिज़ीन से जो ज़मीन वापस ली की गई है उसका इस्तेमाल कहाँ कैसे करना है, किसको देनी है, फौरी तौर पर प्लान फर्निश किया जाए। एक बड़ा डिसीजन आने वाले दिनों में हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल जो चीफ सेक्रेटरी की तरफ से रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट और जो महकमा माल है रेवेन्यू डिपार्टमेंट या जिसे आप राजस्व विभाग कहते हैं, उसने फौरी तौर पर कहा है कि पैचेस को फौरी तौर पर आइडेंटिफाई करें जिन लोगों को ज़मीन दी जानी है, जो लोग डिज़र्व करते हैं, जो मुस्तफ़ीदीन हैं, आपको लगता है कि इन लोगों को ज़मीन दी जानी चाहिए जिनके पास ज़मीन भी नहीं है, घर भी नहीं है, और अगर घर बनाने के लिए उनको रकूमात दी गई हैं तो ज़मीन उनके पास नहीं है, फौरी तौर पर उनको दी जाए। डायरेक्शन जो है आला सतही मीटिंग में दी गई है चीफ सेक्रेटरी अरुण कुमार मेहता की तरफ से। इसके अलावा इंतज़ामी काउंसिल की मीटिंग जो है इक्कीस तारीख को हुई थी, दो हज़ार इक्कीस जून दो हज़ार तेईस को, जिसमें ये फैसले लिए गए थे किन किन लोगों को ज़मीन दी जानी है, कैसे दी जानी, तो उसके बाद से मुसलसल इस पर काम चल ही रहा है। इसके अलावा कहा गया है कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और प्रधानमंत्री ग्रामीण प्रधानमंत्री आवास योजना आवास प्लस जो है फौरी तौर पर पाँच मरला ज़मीन जिन्होंने इस स्कीम के तहत मरकज़ी मुआवनत वाली स्कीम है, जिन लोगों ने घर बनाने हैं उनको फौरी तौर पर ज़मीन दी जाए। चीफ सेक्रेटरी की तरफ से जो सेक्रेटरी रेवेन्यू डिपार्टमेंट हैं उनको कहा गया है कि ज़मीन जो आपके पास अवेलेबल है किस किस को देनी है, कैसे वो इस्तेमाल में लानी है, जो एलिजिबल बेनिफिशरीज़ हैं, हमारे ज़राए के मुताबिक उनको कहा गया है कि जहाँ जहाँ जैसे मुमकिन है फौरी तौर पर वो ज़मीन उनके नाम कर दी जाए। इसके अलावा कहा गया है, जो हमारे ज़राए ने हमारे साथ कंफर्म किया बात करते हुए, कि सरकार की तरफ से किसी तरह का कोई भी डिले नहीं किया जा रहा है, फौरी तौर पर जिन लोगों को ज़मीन दी जानी चाहिए, जो डिज़र्व करते हैं उन्हें दी जाए। और आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया ने सिर्फ ये फ़ैसला पहले से लिया था कि सिर्फ जो डोमिसाइल्स हैं जम्मू कश्मीर के मकामी बाशिंदे हैं उनको दी जाएगी, चालीस साल की लीज़ होगी और उसके बाद बाद में जाकर उसमें एक ऑप्शन रखा जाएगा, जब 40 साल आपके मुकम्मल हो जाएंगे तो 40 साल की मुद्दत में मज़ीद तौसी कर दी जाएगी, यानी अप टू एटी ईयर्स। फिर इसी तरीके से 40-40 साल बढ़ाई जा सकती है, यानी एक शख्स को ज़मीन मिलेगी तो वो 40 साल के लिए, फिर जाकर 40 साल उसमें और बढ़ाए जा सकते हैं। इसके अलावा ये भी कहा गया है कि ज़मीन जो है सौ रुपये पर मरला एक टाइम प्रीमियम देना होगा, जो एक आ, एक पर मरला रेंट बनता है, जो आपका एनुअल इसमें बनता है, वो आपको पे करना है। ये चीज़ें तो पहले हो चुकी हैं, बहरहाल ये जो आज की मीटिंग हुई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट रही है। इसके अलावा ये कहा गया है कि बहुत सारी ज़मीन है जो रिकवर की गई है या रिट्रीव की गई है। कहा गया है कि जो लोग statelland पर रह रहे हैं, फॉरेस्ट लैंड पर रह रहे हैं, रक्स में रह रहे हैं, फार्म्स में रह रहे हैं, कस्टोडियन लैंड पर रह रहे हैं, या फिर जिनको ऑलरेडी सरकार ने दाचीगाम पार्क श्रीनगर के आसपास या एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए ज़मीन दी है, तो कहा गया है कि कंस्ट्रक्शन जहां पर परमिटेड नहीं है, इजाज़त नहीं है, आप तामीरात नहीं कर सकते, वहां पर आपको क्या करना है कि कैटेगरी उन केसेस की तैयार करनी है P M A G Y ग्रामीण के तहत जिन लोगों को एलिजिबल हाउसिंग स्कीम के तहत घर या मकानात दिए गए हैं, वहाँ पर क्या करना है कि अगर उनके पास ज़मीन नहीं है तो फौरी तौर पर उनको भी ज़मीन उसी में से आइडेंटिफाई करके जो ऑलरेडी आपने रिट्रीव कर रखी है उसका भी प्लान बनाया जाए। इसके अलावा रेवेन्यू डिपार्टमेंट को कहा गया है कि डिप्टी कमिश्नर्स के साथ राब्ता करें, प्रॉपर कंसल्टेशन के बाद एक कॉम्प्रहेंसिव प्लान के साथ सामने आए, और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट जो है बाकी जो इंस्ट्रक्शंस है, ज़रूरी हिदायत हैं, वो उसने जारी करनी है। एक तो ये बात डिस्कस हुई है। इसके अलावा सरकार की तरफ से कहा गया है कि जो रिट्रीव लैंड है, जो मैं शुरुआत में कह रहा था, जो वापस ली गई ज़मीन है, उसके मुतल्लिक कहा गया है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो है फौरी तौर पर एफर्ट्स लगाए, कोशिश करे, और सरकार ने डायरेक्टर जो है planning development and monitoring department के, यानी जिसको आप सिंपली आर डी डी भी कह सकते हैं, उसको कहा गया है। और इसके अलावा जो कंसर्न अथॉरिटी है उसको कहा गया कि फौरी तौर पर वो ज़मीन कहाँ पर इस्तेमाल में लानी है वो करिएगा। तो तीन चीज़ें डिस्कस हुई हैं हाई लेवल मीटिंग में चीफ सेक्रेटरी की तरफ से। रेवेन्यू डिपार्टमेंट और आरडीडी को कहा गया कि फौरी तौर पर लिस्ट फाइनल करें जितना जल्दी हो सके, जिन लोगों को ज़मीन देनी है, जिनने घर बनाने हैं, पाँच मरला ज़मीन जो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण और आवास प्लस के तहत जो पाँच मरला उन लोगों को देनी जिनके पास नहीं थी। इसके अलावा जो ज़मीन वापस ली गई है काबज़ीन से, उसका भी कॉम्प्रहेंसिव प्लान तैयार करके फौरी तौर पर इस्तेमाल कहाँ करनी है, कैसे करनी है, वो क्लियर कर दिया गया है। तो बाकी तो डिटेल्स हैं वो ऑलरेडी आपके सामने, ये ताज़ा पेशरफ्त हुई है, सरकारी महकमों को कहा गया, और बहुत जल्द आप देखेंगे इस पर इम्प्लीमेंटेशन जितनी जल्दी होगी बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना घर तामीर कर सकेंगे, वो भी सरकारी ज़मीन के ऊपर। अब 21 जून को एक इंतज़ामी काउंसिल की मीटिंग हुई जहाँ पर फैसला हुआ था कि इस तरह का कदम उठाना है, उसके बाद से ये सिलसिला चल रहा है और उसी के मुताबिक इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट पर बैक टू बैक मीटिंग्स हो रही हैं और जायज़ा लिया जा रहा था कि कितना काम हुआ कितना नहीं, वो इस मीटिंग में चीज़ें अभी तक सामने आई हैं।